कि वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे एक बहुत बड़े सहकारी नेता का हत्या हुआ था, उसमें आपका डायरेक्ट नाम इन्वॉल्व था, हम अपने बड़े भाई Ashok Choudhary जी का, तो हमको घोर निराशा हुआ। वो जंगल राज का याद हमको करा रहे थे कि जंगल राज, आप भाजपा की भाषा बोल रहे हैं, कितना शर्म की बात है। सारे राज्य के लोग जानते थे कि भाई आप उसमें इन्वॉल्व हैं और माननीय लालू प्रसाद जी नहीं होते तो शायद आपका आज अता पता नहीं होता, और आप जंगल राज की बात करते हैं, आप कहते हैं कि डॉक्टर का किडनैपिंग होता है। कितने शर्म की बात है कि आप महागठबंधन के सरकार में हैं, आप उसके पार्ट हैं, समझदार मंत्री हैं, आप कई घाट बदल कर आए हैं, कभी ईर घाट, कभी बीर घाट, कभी सीर घाट, कभी साबरमती में आप बैठकर धुनी रमाए, कभी आप संगम घाट पर धुनी रमाए।
बिहार की राजनीति में Rajo Singh हत्याकांड एक बार फिर से चर्चा में है। 9 दिसंबर 2005 की शाम जब कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे पूर्व सांसद Rajo Singh पर गोलियों की बौछार किया गया। शेखपुरा स्थित कांग्रेस कार्यालय में गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस गोलीकांड में Rajo Singh के साथ साथ उनके एक सहयोगी श्याम किशोर सिंह की भी हत्या हो गई। और इस पूरे मामले में तब के तत्कालीन बिहार सरकार में मंत्री कांग्रेस के विधायक Ashok Choudhary समेत 11 लोगों का नाम आया था, मामला दर्ज हुआ था। हालांकि पुलिस जांच में Ashok Choudhary समेत कई लोगों को क्लीन चिट जरूर मिल गया, लेकिन एक बार फिर से सियासत इस पर तेज हो गई है, क्योंकि बिहार में महागठबंधन की सरकार है और इस सरकार के दो बड़े दल के दो बड़े नेता आमने सामने हैं। एक jdu से बिहार सरकार में मंत्री Ashok Choudhary हैं, तो दूसरी तरफ laluyadav के खासम खास rjd के MLC Sunil Singh हैं। दरअसल बिहार में शिक्षा मंत्री और kkpathak के बीच ठनी थी, इसी को लेकर बयानबाजी जारी थी और इसी प्रकरण पर sunil singh ने दो टूक कहा, जिसके बाद Ashok Choudhary ने उनके बयानों को सीधे-सीधे कहा कि कौन है sunil singh, sunil singh की बातों को कोई नोटिस नहीं लेता, ये लोग भाजपा का भाषा बोलते हैं, एक अलग एजेंडे पर काम कर रहे हैं। दरअसल sunil singh ने कहा था कि nitishkumar कुछ ऐसे अधिकारियों को भी अपने पास रखते हैं जो मंत्रियों को ठंडा कर सके। उसी में एक नाम kkpathak का है। हालांकि sunil singh ने kkpathak की सराहना की थी, उनके कामों को सराहा था, लेकिन इसके बाद Ashok Choudhary आक्रामक हो जाते हैं और उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि भाजपा की भाषा sunil singh बोल रहे हैं। दबे जुबान में sunil singh को उन्होंने भाजपा का एजेंट भी बता दिया। और बयान देने के दौरान Ashok Choudhary ने यह भी कहा कि क्या था बिहार, जंगल राज की स्थिति बनी हुई थी, डॉक्टर्स का किडनैपिंग हो जा रहा था। अब इस बयान के बाद लगे हाथ sunil singh ने Ashok Choudhary को आईना दिखाया और कहा कि जिस राज को आप जंगल राज बता रहे हैं, साल 2005 की घटना को याद कीजिए, 9 दिसंबर 2005 को एक बड़े नेता की हत्या हुई थी और उसमें आपका नाम सामने आया था, आपका हाथ खून से रंगा हुआ कानून की नज़र में प्रथम दृष्टिया पाया गया था। तब आप उस सरकार में मंत्री थे और आप ही उस सरकार पर सवाल उठा रहे हैं। आप laluyadav के खासम खास नेताओं में से एक थे और आप उस सरकार के कार्यकाल को जंगल राज बता रहे हैं, तो अपने आप में एक बड़ा सवाल है। यानी कि सीधे तौर पर sunil singh Rajo Singh हत्याकांड को लेकर भी Ashok Choudhary को दो टूक कहा और कहा कि आप जिस जंगल राज की बात कर रहे हैं उसी जंगल राज में आप मंत्री थे और उसी दौरान आप पर एक बड़े नेता की हत्या का आरोप भी लगा था, यानी कि आपका हाथ जो है वो खून से रंगे हुए संदिग्ध स्थिति में पाए गए थे, आप शक के घेरे में थे। तब उसके बारे में आप लोगों को क्यों नहीं बताते हैं? पूरा देश जानता है उस कांड के बारे में, उस पर मुझे कुछ नहीं कहना है। लेकिन जब आप जंगल राज की बात कर रहे हैं तो मुझे मजबूरन उस दिन को याद दिलाना पड़ रहा है। आप कभी भी पलटी मार सकते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। आप कई घाट के पानी पिए हुए, ये भी सभी लोग जानते हैं। सबको ये बात मालूम है कि जिस दिन नीतीश कुमार आपके नेता कमजोर हुए, आप तुरंत पलटी मार जाएंगे। हालांकि sunil singh ने कहा कि जो बयान है वो मेरा व्यक्तिगत बयान है, ना rjd और महागठबंधन इसका कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने हम पर व्यक्तिगत आरोप लगाया, उन आरोपों का हमने जवाब दिया है। तो बिहार की राजनीति में जो बयानबाजी का दौर है वो चरम पे है। जो तस्वीर दिख रही है, देखने के बाद ऐसा लग रहा है कि rjd और jdu के बीच में एक बड़ी खाई है, जिसे भर पाना लालू नीतीश की बस की बात फिलहाल नहीं दिख रही है।